हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा IGNOU BA and MA psychology course में आपको internship फाइल कैसे बनानी है, उसका करेक्ट फॉर्मेट क्या होता है और किन बातों का आपको ध्यान रखना होता है internship फाइल बनाने में। ये जो मैं इस वीडियो में मैं आपको फॉर्मेट बताने जा रहा हूँ, ये internship course BPCE023 जो कि B D P B A psychology course का सब्जेक्ट है और MA Psychology में MPCE015, MPCE025, MPCE035 ये चारों सब्जेक्ट्स के लिए एप्लीकेबल होगा। तो ये जो मैं फॉर्मेट आपको बताने जा रहा हूँ ये BA Psychology plus MA Psychology दोनों के लिए है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को और जानते हैं internship report बनाने का क्या फॉर्मेट होता है। ये फाइल जो आपको स्क्रीन पे दिख रही है ये मैंने इग्नू के वेबसाइट से ही डाउनलोड किया है और इसमें internship से रिलेटेड सारे गाइडलाइंस दिए हुए हैं। तो चलिए जानते हैं internship report का करेक्ट फॉर्मेट क्या होता है। ये जो मैं आपको फॉर्मेट बताने जा रहा हूँ ये स्पेशली इग्नू के बीए और एमए कोर्स के लिए है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं नंबर वन पे लिखा हुआ है कि कम से कम आपके टेन केसेस होने चाहिए और जो भी आप केसेस रिपोर्ट में लिखेंगे वो सेम नहीं होना चाहिए बाकी स्टूडेंट से, मतलब हर स्टूडेंट के केसेस अलग-अलग होने चाहिए। और केसेस लिखने का फॉर्मेट क्या होता है, उस फॉर्मेट के लिए आप जो हैंडबुक है internship की इग्नू ने आपको प्रोवाइड की होगी उसमें आप फॉर्मेट देख सकते हैं। सेकंड पॉइंट है, जो भी एक्टिविटीज़ आपने internship के दौरान की होंगी वो सारे आपको internship report में लिखनी है, जैसे कि group discussion, role play, psychological test और भी कोई एक्सरसाइजेस, असाइनमेंट्स या आपने आ, कोई और केस किया हो, वो सारे आपको रिपोर्ट करनी है अपने internship report में। थर्ड पॉइंट है, जो आप रिपोर्ट बनाएंगे वो बेसिकली आप कंप्यूटर में टाइप करके बना सकते हैं और ए फोर पेज का साइज़ जो है वो ए फोर होना चाहिए। साथ में फॉन्ट आपका Times New Roman होना चाहिए और फॉन्ट साइज़ ट्वेल्व होना चाहिए। फोर्थ पॉइंट में आपको internship report का सीक्वेंस बताया गया है। सबसे पहले रिपोर्ट में title page होगा। Title page में क्या-क्या कंटेंट होता है वो आप अपने मैनुअल से देख सकते हैं। बेसिकली इसमें आपको अपना नाम, enrolment number, study centre, regional centre, mobile number, email ID लिखना होता है। Title page के बाद आपका होता है कंटेंट पेज, जिसमें आपके कंटेंट पेज में सारी डिटेल्स होनी चाहिए और पेज नंबर के साथ। थर्ड नंबर पे आप अपने अप्रूवल ईमेल की स्क्रीनशॉट लगाएंगे जो इग्नू से आपको अप्रूवल मिला होगा internship स्टार्ट करने से पहले।
इसके बाद एजेंसी सुपरवाइज़र का कंसेंट लेटर लगेगा। कंसेंट लेटर के बाद आपको एक सर्टिफिकेट लगाना है जिसमें आपको फॉर्मेट आपके हैंडबुक में मिल जाएगा। इसमें आपका यानी कि लर्नर का, एजेंसी सुपरवाइज़र का और एकेडमिक काउंसलर का सबके साइन होते हैं इसमें। इसके बाद आप जिस organisation से आपने internship की है उस organisation के बारे में आपको डिटेल्स लिखनी है। देन इसके बाद आपको internship का स्ट्रक्चर, कंटेंट, ड्यूरेशन, internship में जो भी आपने किया है या कोई ब्रोशर है internship की वो आप लगाएंगे। उसके बाद आप जो भी कंटेंट है यानी कि जो केस रिपोर्ट है वो सारे केसेस आप लिखेंगे। और केसेस के अलावा जो भी एक्टिविटीज़ आपने internship के दौरान की है वो एक्टिविटीज़ को भी आप लिख सकते हैं। इसके बाद आपका क्या प्रोसीजर होता है, आपकी internship report रेडी हो जाने के बाद आपको अपनी internship report agency supervisor को भेजनी होती है और एकेडमिक काउंसलर को। वो अपने दोनों जो भी मार्क्स होते हैं वो मार्क्स आपको प्रोवाइड करते हैं आपकी रिपोर्ट देखने के बाद। और इसके बाद जब फाइनल रिपोर्ट रेडी हो जाती है तो आपको ये अपने रीजनल सेंटर में सबमिट करनी होती है रिपोर्ट, या रीजनल सेंटर में नहीं करेंगे तो अगर आपके स्टडी सेंटर या रीजनल सेंटर ने कोई लिंक अपलोड किया अपने वेबसाइट पे तो उस लिंक पे आप अपनी फ़ाइल को, अपनी रिपोर्ट को अपलोड कर सकते हैं। तो ये था internship report बनाने का तरीका और ये एप्लीकेबल है IGNOU B A and M A course के लिए। अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, मैं उन क्वेश्चंस का आंसर करने की कोशिश करूँगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.